ठीक है, तो जैसे मैंने पानी की एक या दो ड्रॉप इसके ऊपर डाली, ऑटोमेटिकली देखो पानी क्या होने लग गया, इसके ऊपर फैलने लग गया। मैंने कुछ भी नहीं करा, मैंने तो सिर्फ एक ड्रॉप डाली और ड्रॉप डाल दी, देखो पानी किस तरीके से फैल गया। ठीक है, आपको दिख रहा होगा ये वाला पार्ट। तो ऐसा क्यों हो रहा है? प्यारे बच्चों नमस्कार, आपकी jeetu bhaiya फिर से आप सबका स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल learn and share पे। और हम बात कर रहे हैं क्लास 11 physics के बारे में। चैप्टर चल रहा है हमारा चैप्टर नंबर टेंथ, तरलों के यांत्रिक गुण यानी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड। ये इसका सातवां भाग है, मतलब पार्ट नंबर सेवेंथ है, और ये इसका लास्ट एंड फाइनल पार्ट होने वाला है। इसके बाद ये चैप्टर अपन ओवर करेंगे। तो बच्चों अभी तक के चैप्टर में हमने बहुत सारी चीजें पढ़ी हैं और इस चैप्टर का एक लास्ट पार्ट हमारे पास और बचा है, कैपिलरी यानी केशिकात्व जिसे बोलते हैं। क्या होता है क्या नहीं होता उसको एक छोटे से प्रैक्टिकल के थ्रू भी आज देखने की कोशिश करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा लेसन। चैप्टर है हमारे पास तरलों के यांत्रिकी गुण। ये आज का हमारा गोल। सबसे पहले अपन पढ़ेंगे कैपिलरीज क्या होती हैं, ठीक है, और उसके लिए एक फॉर्मूला डिराइव करेंगे। उसके बाद अपन अपमार्जक यानी डिटर्जेंट जो है वो कैसे क्लीन कर देता है चीजों को इतनी इजीली, वो सब देखेंगे। और सबसे लास्ट में कुछ न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। आज के ये हमारे गोल्स हैं और आज अपने को सक्सेसफुली इन सबको कंप्लीट करना है। चलिए तो लेसन स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो क्या बोल रहा है, केशिकात्व यानी कैपिलरीज क्या होती हैं। तो बच्चों कैपिलरीज देखो, हमने हमारे आसपास बहुत सारी चीजें देखी होगी। जैसे कि मेरे हाथ में न्यूज़पेपर है, ठीक है, सबने पढ़ा होगा। इंग्लिश न्यूज़पेपर तो हम पढ़ते नहीं है, ये तो रद्दी का न्यूज़पेपर है। तो बच्चों देखो, जब मैं इस पेपर को फाड़ता हूं तो फाड़ने के बाद देखो, अगर आपको नजर आ रहा हो तो इस पेपर को फाड़ने के बाद ना इसमें बहुत छोटी छोटी सी है ना, आप देखोगे इस तरीके से ना कुछ वो निकलती हुई दिखेगी आपको, ठीक है। आप सबने फाड़ करके घर पे देखा होगा, इसमें छोटे छोटे ऐसे डेंड्रिकल से निकले हुए दिख रहे होंगे। तो होता क्या है, जब मैं इसके ऊपर देखो जैसे पानी की एक ड्रॉप डालूंगा ना, देखो आप सब करते ही हो, अरे जा भाई नीचे ही नहीं कर रही है, ठीक है। तो जैसे मैंने पानी की एक या दो ड्रॉप इसके ऊपर डाली, ऑटोमेटिकली देखो पानी क्या होने लग गया, इसके ऊपर फैलने लग गया। मैंने कुछ भी नहीं करा, मैंने तो सिर्फ एक ड्रॉप डाली और ड्रॉप डाल दी, देखो पानी किस तरीके से फैल गया, ठीक है, आपको दिख रहा होगा ये वाला पार्ट। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ये हो रहा है इसके अंदर बहुत पतली पतली सी जो केशिकाएं हैं, बहुत पतली पतली सी डेंड्रिकल जैसी धागे जैसी जो संरचना है उसकी वजह से, जिसको अपन बोलते हैं केशिका, ठीक है, इसको अपन बोलते हैं केशिका या कैपिलरीज, ठीक है। तो आज अपने को बच्चों इन्हीं के बारे में पढ़ना है, ठीक है। केशिका एक और मैंने आप लोगों के लिए बनाई हुई है, ये रिफिल है हमारे पास, ठीक है। मैं अभी सर का पेन जो है पीछे से काट के लेकर आ गया हूँ और उनको पता भी नहीं है, ठीक है। तो उनको जब सुबह पता चलेगा, जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड करके निकल चुका हूँ तो मुझे बहुत डांटने वाले हैं। तो आप भी घर पे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। पतली सी ट्यूब हम लेने वाले हैं, ठीक है। इसके साथ देखिए क्या होता है वो भी बाद में बात करेंगे, उससे पहले पढ़ लेते हैं भाई होती क्या चीज़ है, ठीक है। चलो देखो, सबसे पहले लिखा है जब किसी नली में बहुत बारीक यानी बहुत मतलब बाल जैसा पतला सा होल हो तो उसको अपन क्या बोलते हैं, केशिका बोलते हैं, कैपिलरी बोलते हैं। अगर हम किसी कांच की नली को, मतलब उसका जो ओपन एंड है, अब यहाँ पे हम जो लेने वाले बच्चों वो लेने वाले हैं कांच की नली। अब जब आप एक्सपेरिमेंट करोगे लैब के अंदर तो वहां पे आपको कांच की पतली पतली सी नलियां मिलेगी जिसको केशिका ही बोल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने जो आपको पेपर फाड़ के दिखाया उसमें भी केशिका थी, पेन की जो मैंने रिफिल ली वो भी केशिका थी, लेकिन लैब में जो अपन लेते हैं बच्चों वो होती है हमारे पास कांच की पतली सी ट्यूब, ठीक है। अब जब वो कांच की पतली सी ट्यूब को हम पानी में डालते हैं तो पानी में डालने से क्या होता है, पानी ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है ना। इसको अपन बोलते हैं बेटा केशिका उन्नयन या फिर पानी का ऊपर चढ़ना, ठीक है, कैपिलरी रेस इंग्लिश में इसको बोलते हैं कैपिलरी रेस, या फिर इसको अपन कोश केशिकात्व भी बोलते हैं, ठीक है। एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करके देख लेते हैं। तो देखो मैंने यहाँ पे जैसे आपको बोला कि मैंने प्लास्टिक की जो अपनी वही होती है हमारी मतलब रिफिल ली, उस रिफिल को काट दिया मैंने, आप जितनी इच्छा करें वो तोड़ काट लो। और यहाँ पे बड़े जुगाड़ से मैं ढक्कन ढूंढ के लाया हूँ और ढक्कन मैंने पानी भरा है, सब चले गए, ठीक है, मैं ही हूँ रिकॉर्ड करने वाला। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन पानी के अंदर भर लिया है, ठीक है। अब देखो मैं क्या करूँगा, अब मैं जैसे ही इसमें देखो इसमें कुछ भी नहीं है, नहीं खाली है, आई होप सबको विजिबल होगा। और जैसे ही मैं इसको पानी में डालूंगा तो देखो पानी उसमें ऑटोमेटिकली ऊपर चढ़ गया। अब मुझे दिख नहीं रहा है कि आपको शायद विजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो मैं कोशिश तो करता हूँ कि आप लोगों को कैमरे में दिख जाए। तो यहाँ पे पानी ना इसमें चढ़ गया ऊपर, देखो मैंने इसमें से इसको निकाल लिया तो आएगा सब सबको विजिबल होगा। देखो इसमें पानी चढ़ा हुआ है, ठीक है। वो तो सरफेस टेंशन की वजह से पानी नीचे गिर नहीं रहा है, नहीं तो गिर जाता। तो मैं इसको साइड में रख देता हूँ और आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं, इसको नीचे रखते हैं। हम्म तो देखो बच्चों इसमें आएगा सबको दिख रहा होगा पानी ऊपर चढ़ गया है, ठीक है। ये कैमरा मेरे पे फोकस करना बंद कर दे थोड़ा, हाँ आई होप ये अब दिख रहा होगा सबको, ठीक है। तो ये पानी देखो इसके अंदर कैसे चढ़ा हुआ है, ठीक है, ये देखो दिख रहा होगा आप सबको, ये पानी चढ़ चुका है। तो जैसे ही मैंने इस रिफिल को पानी के अंदर डाला ना तो ऑटोमेटिकली पानी क्या हो गया, इसमें चढ़ गया। अब पानी इसमें रुका हुआ इसलिए है क्योंकि सरफेस टेंशन की वजह से पानी नीचे गिर नहीं पा रहा है, ठीक है। अदरवाइज और बड़ी मोटी ट्यूब होती तो गिर जाता। तो इसी को ही बोलते हैं बेटा केशिकात्व या, या फिर केशिका उन्नयन, कि जब अपन किसी भी प्लास्टिक की ट्यूब को या कांच की ट्यूब को पानी में डालते हैं तो पानी क्या हो जाता है, ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है ना। यही अपन आज पढ़ने वाले हैं। चलो तो ये एक्चुअली लैब में आपको कुछ इस तरीके की केशिका नली मिलेगी। अब ये छोटे छोटी पतली साइज की और मोटी साइज की और मोटी साइज की हो सकती है, ठीक है। तो ये आपको अलग अलग साइज की यहाँ पे दिख रही होगी, कोई मोटी है कोई पतली है, लैब में आपको मिल जाएगी। वरना आप घर पे मैंने आपको बता ही दिया जुगाड़ से कैसे करोगे, प्लास्टिक की नली ले लो।
और ये एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल है केशिका, केशिकात्व का, जिसमें अपन एक टावल लिया या पेपर लिया, ठीक है। अभी इस पेपर को भी मैं ऐसे दो ग्लासों में रख दूंगा तो लिक्विड एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। मतलब जो इसमें द्रव भरा हुआ है वो द्रव एक इस ग्लास में से दूसरे ग्लास में चला जाएगा। क्यों? क्योंकि इस कपड़े के अंदर में ना बहुत छोटी छोटी पतली सी नलिकाएं हैं। जैसे मैंने आपको पेपर फाड़ के दिखाया, पेपर में भी धागे जैसी स्ट्रक्चर है, वैसे ही कपड़ा भी धागे से मिलकर बना होता है, तो उसमें भी वो धागे जैसी संरचना होती है जिसको अपन केशिका बोलते हैं। उस केशिका की वजह से लिक्विड या द्रव एक बीकर से दूसरे बीकर में या एक ग्लास से दूसरे ग्लास में आराम से चला जाता है। ठीक है, होप ये बात सबको क्लियर हो गई। तो बच्चों केशिकात्व का कारण क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है कि पानी ऊपर क्यों चढ़ रहा है? तो उसके पीछे सिंपल सा रीजन है बेटा, सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव। तो बच्चों देखो क्या होता है, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि भाई देखो क्या है कि भाई जैसे ही आ, क्या बोलते हैं केशिकात्व को अपन पानी में, जैसे अपन ने इस रॉड को जैसे मैंने अभी आपके सामने किया था, पानी ऊपर चढ़ गया था, ऐसे अगर मैं इस ग्लास की ट्यूब को किसी मरकरी में या पारे में डालूंगा तो ये नीचे चला जाएगा। पानी तो ऊपर चढ़ जाता है, लेकिन मरकरी के केस में, मरकरी के केस में आपका जो ट्यूब है उसमें मरकरी नीचे चली जाती है। मतलब अगर मैं आप लोगों के लिए डायग्राम बना के आपको समझाने की कोशिश करूं, मान लो आपकी ग्लास ट्यूब है और उसमें मरकरी भरी हुई बहुत सारी है ना, तो मरकरी को येलो कलर से बना देते हैं, वैसे तो येलो की नहीं होती पर हाँ ठीक है, ठीक है। और आप सबको पता है इसका शेप कैसा होगा, ऐसा उत्तल जैसा। तो जैसे ही आप इसके अंदर मरकरी डालोगे, मरकरी के अंदर एक ग्लास ट्यूब, तो आप देखो, देखो, देखोगे कि मरकरी जो है नीचे चली गई। ग्लास में तो पानी ऊपर चढ़ जाता है, जबकि इसी कांच की नली में मरकरी जो है या पारा जो है नीचे चला जाता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा हो रहा है बेटा सरफेस टेंशन की वजह से, यानी पृष्ठ तनाव की वजह से। तो देखो हुआ क्या, इस कॉन, मैंने आपको पहले ही बताया था कॉन्केव यानी अवतल सतह वाले भाग के तरफ पृष्ठ तनाव हमेशा ज्यादा होता है, सरफेस टेंशन हमेशा ज्यादा होता है। तो यहां पर हमारा इस वाले पार्ट में यहां पर जो है हमारा पृष्ठ तनाव ज्यादा होगा और वो किसके इक्वल होगा, टू टी अपॉन आर के इक्वल। ठीक है, टू टी अपॉन आर, जहां पे आर क्या बेटा, ये जो आपका बन रहा है, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, इसको मेनिस्कस बोलते हैं। ठीक है, इस मेनिस्कस की त्रिज्या है ये। तो यहां पे जो एक्स्ट्रा पृष्ठ तनाव है वो नीचे की तरफ लिक्विड को खींचने की कोशिश कर रहा है, यानी इन दोनों के अंदर कुछ ना कुछ जो है दाब का अंतर आ रहा है और उस दाब के अंतर की वजह से पानी नीचे, हमारा जो पारा है वो नीचे की तरफ जा रहा है। और यहां पर क्योंकि शेप कुछ ऐसा था तो यहाँ पर दाब ज़्यादा होता है, मान लो यहाँ पे P1 है और यहाँ पर P2 है, तो दाब का जो हमारा अंतर है बेटा वो किसके इक्वल आता है, टू टी अपॉन आर। और दाब ज़्यादा कहाँ पर होता है, जहां पर अवतल सतह होती है। तो यहाँ पर क्योंकि दाब ज़्यादा है, अवतल सतह बन रही है, तो पानी ऊपर चढ़ जाता है, जबकि पारे के केस में दाब नीचे ज़्यादा होता है, इसलिए पानी मतलब पारा जो है वो कहाँ की तरफ चला जाता है, नीचे की तरफ। इसके केस में पानी और इसके केस में पारा, तो पारा जा रहा है नीचे और पानी जा रहा है हमारा ऊपर। किसकी वजह से, हमारे पृष्ठ तनाव की वजह से या दाब के अंतर की वजह से। I hope ये सबको क्लियर हो गया होगा। पानी के केस में पानी ऊपर चढ़ेगा और पारे के केस में पारा नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो हमारा मेन गोल ये है, अब हमारा मेन मतलब हमें करना क्या है, हमें पता करना है कि ये अगर पारा गया तो कितनी हाइट तक नीचे गया, या द्रव ऊपर चढ़ा तो कितनी हाइट तक ऊपर चढ़ा। जैसे हमारे इस केस में द्रव एच हाइट चढ़ रहा है, यहाँ पे और ऊंचाई तक चढ़ गया, यहाँ पे और ऊंचाई तक चढ़ गया, मतलब जैसे जैसे ट्यूब को पतला करता जा रहा हूं पानी और ऊपर चढ़ता जा रहा है, और जैसे जैसे ट्यूब को मोटा करता जा रहा हूं वैसे वैसे पानी या द्रव जो है वो नीचे की तरफ जाता जा रहा है। ऐसे ही मरकरी के साथ भी सेम चीज है, जितनी पतली ट्यूब मरकरी उतनी नीचे चली जाएगी और जितनी मोटी ट्यूब मरकरी उतनी थोड़ी सी ऊपर रहेगी कंपैरेटिवली, ठीक है। तो ऐसा क्यों कि हाइट बढ़ाने के साथ साथ मतलब हमारे इस ट्यूब की त्रिज्या कम करने के साथ साथ हाइट बढ़ती जा रही है, तो ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। इसके लिए अपन एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन यानी एक गणितीय सूत्र निकाल के लाते हैं और ये प्रूफ करते हैं कि ऐसा हो क्यों रहा है। तो इस हाइट के लिए अपने को एक फॉर्मूला छोटा सा डिराइव करना है। तो बच्चों चलो उस फॉर्मूले के पास चलते हैं और वो फॉर्मूला देखते हैं कि कैसे होगा वो डिराइव। सबसे पहले तो हम सुंदर सा एक डायग्राम बना देते हैं। तो मान लो ये हमारा कोई कंटेनर है भाई, ठीक है, और कंटेनर में हमने भर दिया क्या, पानी। तो ब्लू ब्लू पानी, आज ब्लू है पानी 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 पानी, तो ये ब्लू ब्लू पानी हो गया हमारे पास, ठीक है। और ये ब्लू पानी पानी, ठीक है, तो ये ब्लू पानी पानी अपन ने इसमें डाल दिया है। और इसमें अपन डालते हैं हमारी एक ट्यूब, कांच की एक ट्यूब डाली हमने, और कांच की ट्यूब डालते ही पानी चढ़ गया ऊपर, पानी यहाँ तक चढ़ गया मान लो, ठीक है ना, पानी यहाँ तक चढ़ गया है, यानी इस लेवल से एच हाइट चढ़ गया है ऊपर। तो इस एच की वैल्यू क्या होगी, यानी इस ऊंचाई का मान कितना होगा, पानी कितनी ऊंचाई तक चढ़ा है वो अपने को निकालना है। तो इसका मैं डायग्राम यहाँ पर वापस बना रहा हूं ताकि आपको क्लियरली दिखे। मुझे सिर्फ इतने पार्ट से मतलब है, मुझे सिर्फ इतने पार्ट से मतलब है ये, ठीक है ना। इसको अपन मेनिस्कस बोलते हैं, अर्धचंद्राकार, हिंदी में तो बड़ा कलिष्ठ सा नाम है, ठीक है। और ये पानी इसके अंदर भरा हुआ है, हरा पानी हो गया अभी हमारा है, ठीक है। और ये हमारी हाइट है यानी ऊंचाई है एच।
ठीक है, आई होप ये बात सबको समझ आ गई। अच्छा, ऊंचाई मापते कहां से? इसको अपन लोअर मेनिस्कस बोलते हैं, तो यहाँ पे ऊंचाई मापेंगे यहां से, नीचे से। तो बच्चों देखो क्या करना है अपने को ऊंचाई निकालने के लिए। सबसे पहले तो कुछ चीजें अपने को पता है, जैसे कि इसकी जो त्रिज्या है, यानी ट्यूब आप लोगे तो ट्यूब की कुछ ना कुछ त्रिज्या होगी, उसको अपन क्या बोल रहे हैं, स्मॉल are. तो स्मॉल आर यहाँ पे क्या है, ट्यूब या केश नली की त्रिज्या, ठीक है ना। तो ट्यूब या केश नली की त्रिज्या है हमारे पास यहाँ पर। एच हमारे पास ऊंचाई है जो हमें निकालनी है, ठीक है। और इसके बाद एक चीज और देखें कि भाई आपको दिख रहा होगा कि मैं सर्किल को कंप्लीट कर सकता हूं। ये इस तरीके का एक बहुत बड़ा सारा सर्किल बन रहा है, इस सर्किल मैंने कंप्लीट कर दिया, ठीक है। इस सर्किल की जो त्रिज्या है इसको बड़ा मानना बेटा बड़ा वाला आर, ठीक है, जिसका मान हमें नहीं पता। तो इस सर्किल की त्रिज्या कितनी हो गई, आर। ये क्या है हमारे मेनिस्कस की त्रिज्या, ठीक है। तो ये हमारे पास मेनिस्कस की त्रिज्या, ठीक है। इसको हिंदी में अंदर चंद, अर्ध चंद्राकार बोलते हैं, ठीक है, बहुत ही खतरनाक सा नाम है, ठीक है। तो अब हमें कैपिटल आर नहीं पता, किसी भी तरीके से मैं आपको बता दूं एक्सपेरिमेंटली इस आर का मान निकालना अभी तो हमारे लिए संभव नहीं है। हम स्मॉल आर निकाल सकते हैं, हम थीटा भी निकाल सकते हैं। कौन सा थीटा भाई, जो हमने पढ़ा था स्पर्श कोण। तो यहाँ पे अपन निकालने वाले हैं स्पर्श कोण, किस किस के बीच में बनेगा स्पर्श कोण, कलर चेंज कर लेते हैं। हाँ, एक तो हमारा इसके बीच में और एक हमारा इसके बीच में, इन दोनों के बीच में जो कोण बन रहा है वो हमारे पास है थीटा। थीटा यहाँ पे क्या है, स्पर्श कोण, ठीक है भाई। अब हमें क्या करना है, हमें निकालनी है इस हाइट की वैल्यू, मतलब ये ऊंचाई आएगी तो आएगी कितनी। तो बच्चों क्या करना है अपने को, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, कॉन्सेप्ट लगाना है और कुछ भी नहीं। देखो भाई ये थीटा है, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूं, मैं आपको बोला ये तो आर है, स्मॉल आर, ये वाली हाइट, ये वाला ना, ये वाली जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है वो क्या है, स्मॉल आर है। मैं थोड़ा सा इसको और बड़ा बना देता हूँ, ऐसा करता हूँ, थोड़ा सा सब देखें अच्छे से। तो ये हमारे पास ये ऐसा करते हैं, कलर चेंज करते हैं, हाँ जी। तो इस बिंदु से ये जो हमारा कोण आया, ये आया हमारे पास थीटा, ये जो हमारी आर त्रिज्या है, ठीक है ना, और ये हमारी केश नली की त्रिज्या है, स्मॉल आर जो हमारे पास केश नली की त्रिज्या है, ठीक है। अब देखो बच्चों, ये जो केश नली है, ये देखो एक्चुअली ये वृत्त है और ये वृत्त की त्रिज्या है, और ये क्या भाई, उसकी स्पर्श रेखा। तो इन दोनों के बीच में कोण बनेगा, वो बनेगा नब्बे डिग्री का। ऐसे ही देखो ये हमारे बर्तन या हमारी ट्यूब का, ट्यूब का सतह और ये ट्यूब की त्रिज्या है, तो ट्यूब का सतह और ट्यूब की त्रिज्या होगी एक दूसरे के लंबवत, यानी ये है हमारे पास नब्बे डिग्री।
ठीक है, तो ये वाला जो बचा हुआ कोण है वो कितना हो जाएगा, ये बचा हुआ कोण हमारे पास हो जाएगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के लंबवत है। अब देखो ये है वृत्त, ये है वृत्त की त्रिज्या, ये है वृत्त की स्पर्श रेखा, और वृत्त की त्रिज्या और स्पर्श रेखा एक दूसरे के लंबवत होती है। इसका मतलब ये वाला जो कोण है ये हो जाएगा 90 माइनस ये वाला कोण, वो कितना है 90 माइनस थीटा। सॉल्व करेंगे, कुल मिला के हमें मिलेगा थीटा। तो कुल मिला के हमें समझ आया कि ये कोण कितना है थीटा, यही हमें चाहिए था। तो हमें ये कोण थीटा आराम से जो है मिल चुका है। अब हम क्या करेंगे, हम एक छोटा सा रिलेशन निकालेंगे हमारे स्मॉल आर कैपिटल आर के अंदर, मतलब बड़ा वाला आर और छोटे वाले आर में अपन एक छोटा सा रिलेशन निकालने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं, हमें पता है कि भाई पास्कल के नियम से क्या पता है भाई, एक इधर इस बिंदु पर यहां पे दाब और यहां पे दाब क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए, ऐसा हमने पढ़ा है। तो यहां पर कितना दाब लग रहा है, इस बिंदु पर कितना प्रेशर एक्स्ट्रा क्रिएट हो रहा है इस बिंदु पर, मान लो P पर, तो P पर जो दाब है कितना आएगा हमारे पास, वो आएगा रो जी एच। तो P पर दाब हमें मिल गया रो जी एच, ठीक है, हमने पहले ही निकाल दिया, ठीक है। और ये जो दाब हमारे पास एक्सेस प्रेशर आ रहा है, यानी एक्स्ट्रा दाब जो आ रहा है, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग या हमारे अकॉर्डिंग किसके इक्वल होगा, टू टी अपॉन आर के इक्वल, ठीक है ना। जहाँ पे आर किसकी त्रिज्या है, इस मेनिस्कस की त्रिज्या है, ठीक है, क्योंकि यहां पर दाब जो है ऊपर की तरफ दाब जो है, मतलब अगर मैं मेनिस्कस बनाऊं तो यहां पर दाब जो है इस वाले बिंदु पर दाब से ज्यादा होगा। मान लो ये P1 है और ये P2 है, तो P1 माइनस P2 कितना आएगा हमारे पास, वो आएगा हमारे पास टू टी अपॉन आर, ठीक है ना। ये तो यहां से हमें चाहिए क्या, यहां से हमें चाहिए कैपिटल आर का मान, बड़ा वाला आर नहीं है, बड़े वाले आर का मान निकालना, वो हम यहां से निकालेंगे। तो देखो बच्चों, यहां पे आप सबको एक राइट एंगल ट्रायंगल यानी एक समकोण त्रिभुज दिख रहा होगा कुछ इस तरीके का, है ना। ये हमारे पास छोटा वाला आर, ये है बड़ा वाला आर और ये हमारे पास थीटा। हमें क्या चाहिए, हमें बड़े वाले आर का मान चाहिए छोटे वाले आर के रूप में। तो भाई देखो ये है हमारा आधार, क्योंकि थीटा के सामने वाला होता है लंब, ये हमारा 90 डिग्री, तो ये हो गया हमारे पास कर्ण। तो यहाँ पे देखो ये हमारा आधार, ये हमारे पास कर्ण, रिलेशन कौन देता है, कॉस थीटा। कॉस थीटा किसके बराबर होता है, आधार बटा कर्ण। तो यहाँ से हमारे पास बड़े वाले आर का मान कितना आया, आर बटा कॉस थीटा। एक बार वापस देखते हैं हमने क्या किया। हमने बोला भाई इस पॉइंट पे जो एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट हो रहा है, अतिरिक्त दाब उत्पन्न हो रहा है, वो रो जी एच के बराबर है। और हमारे अकॉर्डिंग क्योंकि ऊपर की तरफ दाब ज्यादा है तभी तो पानी चढ़ा है, तो वो प्रेशर जो यहां पे क्रिएट हुआ है और वो प्रेशर जो यहां पे क्रिएट हुआ है वो दोनों सेम होने चाहिए। क्यों? क्योंकि इस हॉरिजॉन्टल लाइन पे यहां पर तो लगा रहा है वायुमंडल, वायुमंडल दाब और यहां पर लगा रहा है ये लिक्विड कॉलम दाब, तो rho G H plus P A दो दाब होंगे, ठीक है। तो वो जो एक्स्ट्रा प्रेशर है वो इसके बराबर होगा, यानी हमारे टू टी अपॉन आर के, ठीक है। तो हमें सिर्फ इस, इससे लिक्विड कॉलम की वजह से जो एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट हो रहा था उससे मतलब था, तो मैंने उस रो जी एच को सिर्फ रख दिया टू टी अपॉन आर के इक्वल। आई होप ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। एक्स्ट्रा प्रेशर हमारे पास आया, ठीक है ना, हमारे कॉनकेव वाली तरफ अवतल वाली सतह पर। तो मेरे पास बड़ा वाला आर नहीं था यहाँ पे, तो बड़े वाले आर का मान मैंने छोटे वाले आर के रूप में निकाल लिया है इस त्रिभुज का यूज करके। अब बस मैं इसको यहाँ पे रखने वाला हूँ। रो जी एच हमारा एज इट इज है, टू टी एज इट इज है, और आर की जगह हमारे पास क्या आएगा, आर बटा कॉस थीटा। कॉस थीटा कहाँ जाएगा, ऊपर, तो रो जी एच। अच्छा रो क्या है हमारे पास, इस जो भी अपन इसमें द्रव ले रहे हैं उसका घनत्व, तो लिख देता हूँ यहाँ पे, ये क्या हमारे द्रव का घनत्व है, ये हमारा घनत्व है, ठीक है। तो अब ये देखो, अब ये थीटा कॉस थीटा जो है ना वो कहाँ चला जाएगा, ऊपर, two T cos theta upon R. यहाँ से देखो एच कितना है हमारे पास, two T cos theta upon rho g. Formula हमारे पास आ गया two T cos theta upon rho g, ठीक है। आई होप ये फॉर्मूला सबको क्लियर हो गया होगा। कुछ नहीं करा, जो एक्स्ट्रा दाब आया था उसको हमने टू टी अपॉन आर के इक्वल कर दिया है। कैपिटल आर कहां से आया, इस त्रिभुज से आया, ठीक है। तो ये जो एक्स्ट्रा प्रेशर निकला है जो हमारे पास आया कितना, यह है हमारे पास two T cos theta upon rho g. तो हो गया two T cos theta upon rho g. हमारा आर कहाँ गया भाई, अच्छा आर तो हमने लिखना ही भूल गए, हाँ हम वही सोचे मिसिंग मिसिंग लग रहा है कुछ, तो यहाँ पे आर और छाप देते हैं। तो यहाँ से हमें एक चीज समझ आ रही है, क्या भाई, कि अगर थीटा का मान 90 से छोटा है यानी न्यून कोण है। अब ये न्यून कोण कब होगा, जब हमने पढ़ा है ना दो तरीके के बल, ससंजक बल और आसंजक बल। तो अगर आसंजक बल जो है यानी कोहेस एडिसिव फोर्स जो है वो ससंजक बल से यानी कोहेसिव फोर्स से ज्यादा होंगे, तो उस केस में मतलब कोण जो हमारा न्यून कोण बनेगा तो उस केस में थीटा 90 से छोटा होगा, थीटा 90 से छोटा होगा तो कॉस थीटा धनात्मक होगा, क्योंकि हम पहले क्वाड्रेंट में है। जब थीटा 90 से छोटा होता है तो कॉस थीटा धनात्मक होता है, अगर कॉस थीटा धनात्मक तो एच भी धनात्मक, इसका मतलब पानी मतलब जो भी द्रव है वो ऊपर की तरफ चढ़ जाएगा अगर कोण न्यून कोण है तो। जैसे जल के केस में न्यून कोण का मान 8 डिग्री होता है तो पानी ऊपर चढ़ेगा क्योंकि एच का मान धनात्मक। लेकिन किंतु परंतु अगर थीटा का मान 90 से बड़ा है मतलब अधिक कोण बन गया, और अधिक कोण कब बनता है, अधिक कोण तब बनता है जब ससंजक बल आसंजक बल से ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, ठीक है ना।
अगर ऐसा होता है तो कॉस थीटा कैसा होता है, ऋणात्मक, और कॉस थीटा ऋणात्मक तो हाइट भी ऋणात्मक, हाइट ऋणात्मक थोड़ी ना हो सकती है। इसका मतलब है हमारा जो भी उसके अंदर द्रव भरा हुआ था वो नीचे चला गया। इसका एग्जाम्पल है हमारा जल प्लस कांच, और नीचे वाले का एग्जाम्पल है पारा यानी मरकरी प्लस कांच। ठीक है, अभी देखा ना अपन ने पीछे, देखो इसमें मरकरी नीचे चली गई जबकि इसमें पानी ऊपर चला गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोण न्यून कोण था। किस किस के बीच में कोण? ये मेनिस्कस जो बन रहा है उसका कोण देखना है हमें इसके सतह के साथ। ठीक है, जबकि यहां पर जो कोण बनता है हमारा, इस वाले केस में जो कोण बनता है वो बनता है अधिक कोण, क्योंकि ये यहां पर एक यहां पर कोण बन गया 90 से बड़ा। ठीक है, अधिक कोण बन गया। तो I hope ये बात सबको क्लियर हो गई होगी कि इस केस में जो भी द्रव है उसमें वो नीचे चला जाएगा और उसमें द्रव ऊपर उठ जाएगा। ठीक है, I hope ये सबको क्लियर हो गया होगा। चलो आगे चलते हैं। तो एक चीज और है हमारे पास यहाँ पे, क्या होगा, क्या होगा मान लो किसी भी द्रव को चढ़ना है इस लेवल तक। वैसे तो एनसीईआरटी में सच कुछ ज्यादा डिटेल में कहानी बताई नहीं है, मजा नहीं आएगा, लेकिन मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा तो ठीक है। तो मान लो कि द्रव को चढ़ना है यहां तक, है ना, यहां तक द्रव को चढ़ना है, चढ़ गया, ठीक है द्रव। मैंने क्या करा, मैंने काट दी बीच में से ट्यूब। मैंने तो बोला यार मैं तो काटूंगा यहां से, मैं एक कैंची लेके आया और कैंची से इस ट्यूब को काट दिया, है ना। ये मेरी सीजर है, है ना, बहुत गंदी दिख रही है पर मान लेना यार, ठीक है। तो ये सीजर लिया मैंने, सीजर जैसी नहीं दिख रही है मेरे को समझ आ रहा है, लेकिन सीजर से इसको मैंने कट कर दिया। अब कट करने से क्या इसमें से इधर वैसे फुर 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 के जैसे हमारा फुहारा नहीं निकलता है, क्या उसकी तरह निकलेगा या कुछ और होगा? तो यहां पर जो द्रव है वो फुहारे की तरह बाहर नहीं निकलने वाला है, ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि द्रव इसमें से फुहारे की तरह बाहर निकलेगा, नहीं। अगर हम एक इनसफिशिएंट लेंथ की यानी अपर्याप्त लंबाई की केश नली का उपयोग करते हैं तो जल बाहर इस तरीके से नहीं निकलता है। होता क्या है, होता यह है छोटी ट्यूब लेने से जो मेनिस्कस है उसकी त्रिज्या बढ़ जाती है, मतलब आर का मान ऑटोमेटिकली हमारा बढ़ जाता है। ठीक है, कैपिटल आर जो हमारा वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा अगर हमने अपर्याप्त लंबाई की केश नली ली है तो। ठीक है, तो अपर्याप्त लंबाई की केश नली ली है अपन ने, ठीक है, अपर्याप्त लंबाई की केश नली ली है। ये हुआ तो क्या होगा, तो इसमें से जल बाहर नहीं आएगा, इसकी त्रिज्या कम हो जाएगी, ठीक है, सॉरी त्रिज्या बढ़ जाएगी, कम नहीं होगी, त्रिज्या इस तरीके से बढ़ जाएगी, ठीक है। तो पहले मान लो ये इतना सा व्रत बना रहा था, मान लो पहले ये इतू सा व्रत बना रहा था, तो अभी ये इतना बड़ा बनाएगा देखो, है ना। तो मतलब कुल मिला के इसकी त्रिज्या जो है पहले से बढ़ जाती है, ऐसा हो जाता है अगर हम अपर्याप्त लंबाई की केशनली को यहाँ पे यूज करते हैं तो, ठीक है। इसमें से जेट की तरह पानी बाहर नहीं आएगा, जेट का मतलब बस फुहारे की तरह नहीं आएगा, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन, ये टॉपिक सबको क्लियर अच्छे से हो गया होगा। चलो तो बच्चों इसके एप्लीकेशन कहाँ है, कहाँ कहाँ यूज करते हैं इसका, कुछ जगह तो मैंने बता ही दिया आपको, एक तो पेपर में बता दिया, टॉवल में बता दिया, और भी बहुत सारी जगह यूज करते हैं। यार मैं जिससे लिख रहा हूँ ना, ये देखो, वैसे तो हमारा बोर्ड स्मार्ट बोर्ड है, ठीक है, ऐसे तो चलता नहीं है, लेकिन आप जो पेन का यूज करते हो शायद उसकी निब भी आगे से पतली सी होती है, तो ऐसा क्यों यार, पतली सी क्यों होती है, मोटी क्यों नहीं होती है? तो उसके पीछे भी इस केशनली का ही रीजन है। पतली निब से जो इंक निकल रही है वो उस पेपर पर इजीली स्प्रेड होगी, इजीली फैलेगी, फैलेगी तो क्या होगा, वही तो हमें चाहिए, ठीक है। पानी को पेपर पर डालते फैल गया, क्यों? क्योंकि उसमें पतली पतली केशनली थी, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो अपन कहीं ना कहीं यूज कर रहे हैं, उसमें से कुछ अपन देख लेते हैं। लिख लिए मैंने यहाँ पे तुम लोगों के लिए। सबसे पहला है लालटेन, आजकल कोई यूज ही नहीं करता है। तो लालटेन में मिट्टी का तेल जो होता है, यानी अपन जो आजकल दिए विए भी तो जलाते हैं दिवाली में, वो जलाए थे, तो उस आप देखना उस रुई में भी पतले पतले से ना ऐसे केशनलियों जैसे होते हैं। तो उस केशनली की वजह से जो भी तेल होता है या मिट्टी का तेल होता है वो आराम से ऊपर चढ़ जाता है, चढ़ जाता है तो हमारी जलती रहती है जोत, ठीक है। दूसरा है मोमबत्ती में पिघली मोम धागे से बनी केशनली के द्वारा ऊपर चढ़ता है। सेम चीज यहां पर है, मोम जैसे जैसे पिघलता जाता है वो ऊपर चढ़ता है उस धागे की वजह से। धागा ना हो तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपकी मोमबत्ती बुझ जाएगी, जलेगी नहीं। इसके बाद कॉफी पाउडर जो है पानी में शीघ्रता से घुल जाता है, क्योंकि पानी कॉफी के कणों को केशिकात्व की प्रक्रिया ते प्रक्रिया से सीधी मतलब इजीली बहुत भिगो देती है, ठीक है। जो कॉफी होती है वो गर्म पानी में या गर्म दूध में आराम से डिसॉल्व हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारे केशिका का लॉजिक लग रहा है। इसके अलावा पानी से भरी बाल्टी में तौलिए का एक्सरा, ये तो हम करते ही हैं यार, मैं ही करके बता देता हूँ क्या है घर में क्या है, तौलिया मैं तो पेपर ही करके बता देता हूँ। ये देखो यार सब हो चुका है यहाँ पे, तो ये देखो ये मैंने इसमें पानी के अंदर डाला, अरे कहाँ गया, ये देखो कितनी आराम से चढ़ेगा ऊपर, देखो ये देखो अब चढ़ तो रहा है, मैं तुम्हें दिखाऊं कैसे, अभी थोड़ा चढ़ने दो इसको, है ना।
तो देखो ज़्यादा देर तो है नहीं मेरे पास, नहीं मैं इसका वेट कर सकता हूँ, पर हाँ ठीक है मैं आपको बता देता हूँ। इतना चढ़ा है, थोड़ा बहुत चढ़ पाया इसमें पानी, ठीक है। ऐसे जब अपन एक तौलिए का एक सिरा जो है पानी में भिगो देंगे तो भिगोने से क्या होगा, वो जो पानी है वो आराम से उसके अंदर चढ़ जाएगा, पूरे तौलिए को भिगो देगा। क्यों भिगो रहा है? केशिका की वजह से, केशिकात्व की वजह से, सिंपल। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट और मोस्ट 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 आईएमपी जिसकी वजह से मुझे फूड मिलता है, मैं जिंदा रहता हूं, तुम लोगों को पढ़ा पाता हूं, वो पौधे, वो पौधे पानी को कैसे चूसते हैं अपने अंदर, कैसे नीचे से वो इजीली पानी को ऊपर की तरफ लेके जाते हैं। वैसे तो फ्लोएम जाइलम लाइम तुमने पढ़ा होगा, जाइलम और फ्लोएम वोलाइम ऐसा कुछ, ठीक है, कि बायोलॉजी मुझे आते हुए तो है नहीं, तो वो वाले पार्ट में भी पानी जो है वो जड़ों से एब्जॉर्ब कैसे होता है, क्योंकि उसमें भी बहुत पतली पतली केशिकाएं होती हैं जो ये काम करती है, पानी उनके थ्रू ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है। तो I hope ये भी आपको बात समझ आ गई होगी। खुद सोचो ना यार, ग्रेविटी के अगेंस्ट काम कैसे होता है, केशिकात्व की वजह से इसके अंदर से पानी चढ़ गया आराम से, ठीक है। I hope ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। एक एग्जाम्पल और है, मैंने आपको बताया कि जो आ, अच्छा इंक पेन बहुत अच्छे एग्जाम्पल है इसका, इंक पेन यहाँ जिस निप से लिखते हैं वो भी इसका एग्जाम्पल है। वरना इंक पेन देखो आगे से बहुत पतला होता है क्योंकि उसमें से इंक आराम से बाहर आ जाती है, ठीक है। वो भी केशिकात्व का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है ना। उसमें से जो स्याही निकलती है वो इजीली उसमें से निकलती है और पेपर पे फैल जाती है, ठीक है। चलिए तो बच्चों इसी के साथ ये टॉपिक हमारा होता है खत्म। एक हमारा और है डिटर्जेंट का क्या यूज है यहाँ पर, डिटर्जेंट को पानी में डालने से क्यों कपड़े इतने जल्दी साफ हो जाते हैं। तो टेंथ क्लास में भी तुम लोगों ने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा कि मिसेल जैसी स्ट्रक्चर बन जाती है, और वो मिसेल जैसी स्ट्रक्चर देखो भूल गया हूं मैं भी केमिस्ट्री वेमिस्ट्री बहुत टाइम हो गया, ठीक है, पर वो जनरल डिटर्जेंट का फॉर्मूला जो तुमने पढ़ा होगा सोप C S three C double O N A, ठीक है, ऐसे कुछ पढ़ा होगा। वैसे तो इतनी छोटी चेन नहीं होती है, बहुत बड़ी चेन अपन यहाँ पे यूज करते हैं, इसलिए इसको हम generally R C O O N A लिखते हैं, ठीक है। तो ये तो पानी की तरफ रहता है, ठीक है, मतलब पानी में ऊपर की तरफ रहता है, और ये हमारे उस गंदगी की तरफ जाता है और उसको धो देता है, ठीक है। तो ये तो केमिस्ट्री वाला पार्ट हो गया, physics वाला क्या है तो देखते हैं भाई। कपड़ों पर तेल तथा ग्रीस के धब्बे शुद्ध पानी से नहीं जाते, नहीं जाते, हमें पता नहीं जाते, क्योंकि शुद्ध पानी का सरफेस टेंशन, पृष्ठ तनाव बहुत ज्यादा होता है, डिटर्जेंट मिलाने से वो कम हो जाता है, ठीक है। देखो ये लिखा है, जब जल में अपमार्जक यानी साबुन सोडा फोडा डाला तुमने तो घोल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा कम हो जाता है और घोल की एक बूंद शुद्ध जल की अपेक्षा उस गंदगी को इजीली बाहर निकाल देती है, ठीक है। तो एक बूंद की तुलना में कपड़े की सतह पर अधिक क्षेत्रफल को भिगोती है, क्योंकि सरफेस टेंशन हो गया कम, सरफेस टेंशन कम हुआ तो आराम से वो फैलने की कोशिश करेगी, ठीक है।
अतः साबुन का घोल कपड़े के उन छोटे छोटे छिद्रों तक भी पहुंच जाता है जहां तक पानी नहीं पहुंच पाया था, और अपने साथ उस मैल को, उस गंदगी को, इस ऑयल को, या तुम्हारे जो भी ग्रीस फ्रीस होता है, जो भी होता है, ठीक है, वैसे तो हम में से कोई ऐसे कोई काम नहीं करता, पर जो भी है गंदगी उसको बाहर खींच लेता है। इसका कारण है कि घोल व मैल के बीच में आसंजक बल जो होते हैं, मैल और मैल मैल के बीच में आसंजक बलों से अधिक होते हैं। मैल के बीच में नहीं आएगा, यहाँ पे ससंजक बल आएगा। मैल मैल के बीच में ससंजक बल से ज्यादा स्ट्रॉन्ग हमारे डिटर्जेंट और मैल के बीच में बनने वाले आसंजक बल ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। मतलब वो मैल और डिटर्जेंट उनके बीच में फोर्स ज्यादा लग रहा है एज कंपेयर टू मैल मैल के कणों के बीच में, ठीक है, तो इसलिए बाहर आ गया। इसी प्रकार अपमार्जक का घोल शुद्ध पानी की अपेक्षा कपड़े को अधिक आसानी से साफ कर देता है, ठीक है। तो आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। इसकी कुछ डायग्राम है तुम्हारी एनसीईआरटी की, मैंने डाल दी यहाँ पे, ठीक है, ये देख लो, तुम्हारा देखा होगा सबने। ये पानी में जैसे ही कण गए इसके हमारे सोप के अणु, ठीक है, तो देखो क्या होता है, जाने के बाद ये जल में मिलाने पर वो जल मिलाने पर ये जो धूल के कण है वो विलगित नहीं होते, मतलब इसमें डिसॉल्व नहीं होते नॉर्मल पानी के अंदर, ठीक है, डिसॉल्व नहीं हो रहे, धूल के कण है, मिट्टी पिट्टी है इसके अंदर जो पानी में घुल नहीं रही है। तो देखो डिटर्जेंट मिलाने से क्या हुआ, डिटर्जेंट मिलाने से भी डिटर्जेंट आ गया, अभी तक नहीं था डिटर्जेंट पानी में, अब आ गया। तो अब आया तो देखो क्या लिखा है, अपमार्जक मिलाने पर उसके अणुओं के तेलीय छोर उस सीमा की ओर आकृष्ट होते हैं जहां धूल के कणों से वो मिलता है। मतलब इस डिटर्जेंट का जो R C O N वाला, R C O O minus वाला पार्ट था, वो इसकी तरफ जाके चिपक रहा है धूल के कणों की तरफ और उसको अपने आप में घोलने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। और इसके बाद देखो क्या होता है, अच्छा, अक्रिय छोर धूल के कणों को घेरते हैं। अक्रिय छोर वही सोडियम वाला पार्ट जो होता है, Na वाला पार्ट या पोटेशियम वाला पार्ट, के भी तो यूज करते हैं। तो इससे वो क्या करता है, धूल के कणों को चारों तरफ से घेर लेता है। अब तुम कहीं नहीं जा सकते, हमने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, चुपचाप अपनी बंदूकें गिरा करके बाहर आ जाओ। तो इसी तरीके से डायलॉग वायलॉग मारते हैं और ये जो इसके अणु है वो इस तरीके से हमारे घेर लिया, देखो है ना, पढ़ा होगा तुमने, मिसेल फिसेल बनाता है, तो इसने इसको चारों तरफ से घेर लिया और निकाला, बोला बाहर आ जा, चुपचाप क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से उसको बाहर की तरफ वो निकाल देते हैं, ठीक है। आई होप ये सबको क्लियर हो गई होगी बात, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ ही आपका ये जो चैप्टर था वो हो गया हमारा समाप्त। अब हम देख लेते हैं कुछ छोटे मोटे न्यूमेरिकल्स, कुछ थ्योरी वाले पार्ट हैं और कुछ सॉल्व करने वाले, दोनों देख लेते हैं फटाफट से, ताकि हमारा कुछ तो हो यार, कुछ तो न्यूमेरिकल आए हमें भी। चलो, तो हमें स्पष्ट करना है, कारण सहित स्पष्ट कीजिए कि ये सब चीजें हो क्यों रही है। तो देखो पहला है, मस्तिष्क की अपेक्षा मानव का पैरों पर रक्तचाप, रक्तचाप मतलब हमारा जो हमारा बॉडी के अंदर जो ब्लड है वो प्रेशर क्यों लगा रहा है ज्यादा? अरे यार सिंपल सा रीजन है, हमने पढ़ा ना, क्या पढ़ा? रोजी एच, जितनी हाइट बढ़ाते जाओगे दाब उतना बढ़ता जाएगा। ये मैं हूं, ये मेरे बाल हैं, मेरा चश्मा है, है ना, और ये मेरी नाक है, और ये मेरा मुंह है, ठीक है, और मैं चश्मा लगा के खड़ा हूं, मेरा गोल गोल सा फेस है, और मेरे दो हाथ हैं, ये मेरे दो पैर हैं। तो मेरे पैरों पे जो दाब है वो ज़्यादा लग रहा है, क्यों? क्योंकि मेरी हाइट भी तो इंक्लूड हो गई ना, ठीक है। तो मस्तिष्क पे तो नहीं लगा क्योंकि मस्तिष्क पे तो प्रेशर लग रहा है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, हमारा कौन सा वायुमंडलीय दाब, वो तो यहाँ पे भी लग रहा है सर। लेकिन क्योंकि देखो भाई पूरी बॉडी में ब्लड तो है ही, तो ब्लड भी यहाँ पर मेरे पर दाब डालने लग गया क्योंकि ऊंचाई हमारी बढ़ गई, ठीक है। मस्तिष्क पे ऊंचाई बहुत ही बहुत ही कम रहती है यार, क्या है क्या यहीं पे मेरा शरीर है, ठीक है, वो बालों की वजह से बड़ा दिख रहा है, बाकी तो छोटा सा ही है। तो यहाँ पर प्रेशर कम रहेगा, यहाँ पे प्रेशर ज्यादा रोजीज की वजह से। गहराई बढ़ाने के साथ साथ हमारा दाब बढ़ता जाता है। चलो, 6 किलोमीटर ऊंचाई पर वायुमंडलीय दाब समुद्र तल पर वायुमंडलीय दाब का लगभग आधा हो जाता है, यद्यपि वायुमंडल का विस्तार 100 किलोमीटर से भी ज्यादा है। तो क्वेश्चन इसका ये है कि यार छह किलोमीटर की ऊंचाई पर जो वायुमंडलीय दाब होता है ना, वो जो जल का दाब है उसका लगभग आधा हो जाता है। मतलब ये मान लो कि मैं समझाता हूं इस क्वेश्चन को क्या बोल रहा है ये, कि भाई पानी, ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, लेकिन अभी तो पानी समुंदर का है। तो आप यहाँ पे देख रहे हो दाब, और यहाँ पे आप यहाँ से यहाँ से छह किलोमीटर ऊपर लिया आपने, तो यहाँ पर जो दाब है, यानी इन दोनों के बीच का जो प्रेशर डिफरेंस है, मान लो अगर यहाँ पे प्रेशर P है, दाब P है, तो यहाँ पे P बाई टू हो गया, जबकि ये मेरा एटमॉस्फेयर तो 100 किलोमीटर लंबा है, तो इतनी सी ऊंचाई में ये आधा दाब कैसे हो गया रे, प्रेशर आधा कैसे हो गया? रीजन क्या है? रीजन ये है कि हमारा जो वायु है उसका घनत्व होता है कम और जल का घनत्व होता है ज्यादा, ठीक है। वायु का घनत्व लगभग 1.3 किलोमीटर प्रति मीटर स्क्वायर, केजी पर मीटर स्क्वायर होता है, किलोमीटर लिख दिया हमने, यहाँ पे किलोमीटर नहीं आएगा, यहाँ पे किलोग्राम आएगा पर मीटर क्यूब। और जल का लगभग इसका 1000 गुना होता है, यार 1000 गुना होगा, घनत्व ज्यादा है तो दाब भी तो ज्यादा क्रिएट करेगा। तो रीजन क्या है कि जल का घनत्व ज्यादा होता है तो उसके कारण उत्पन्न दाब का मान वायु के कारण उत्पन्न दाब की तुलना में अधिक होता है, ज्यादा होता है, इसलिए दाब जो है नीचे ज्यादा ऊपर कम, सिंपल, ठीक है। चलो, यद्यपि दाब प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल होता है, तथापि द्रव स्थिति की दाब एक अदिश राशि है। ऑल्दो हम बोल रहे हैं, हालांकि हम बोल रहे हैं प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला दाब, लेकिन द्रव स्थैतिकी की बात चल रही है, मतलब जब पानी यानी कोई भी जल रुका हुआ है तो दाब हमारा अदिश क्यों है? तो मैंने आपको पहले ही बताया था, हमारे पास्कल भाई साहब ने बोला एक हॉरिजॉन्टल लेवल में, एक हमारी हम बोल सकते हैं क्षितिज तल में हर बिंदु पर दाब का मान समान होता है, फिर चाहे आप कहीं पे भी चले जाओ। या एक लिक्विड पे आपने, किसी द्रव पे आपने एक तरफ से दाब डाला तो वो दाब एक समान रूप से पूरे द्रव में फैल जाता है, मतलब द्रव को दिशा से कोई लेना देना है ही नहीं। इसका मतलब द्रव आराम से हर दिशा में फैल रहा है, मतलब उसको दिशा से कोई लेना मतलब ही नहीं है। तो क्योंकि हर तरफ दाब जो है किसी भी द्रव में एक समान होता है, एक जैसा होता है एक क्षैतिज तल में, इसलिए उसको अपन ने कैसा मान लिया, अदिश राशि। वो दिशा के साथ साथ चेंज नहीं हो रहा है ना, यहां देखूं उतना दाब, यहां देखूं उतना दाब, आगे देखूं उतना दाब, पीछे देखूं उतना दाब, हर जगह सेम दाब। अरे यार दिशा से कोई लेना नहीं है, इसलिए इसका मान क्या हो गया, कैसी राशि हो गई, अदिश राशि। ठीक है, आई होप ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। चलो आगे चलते हैं। ओके, हमारा पार्ट नंबर टू, इसमें भी स्पष्ट करना है क्यों क्यों हो रहा है आखिर ऐसा। तो देखो, पारे का कांच के साथ स्पर्श कोण ज्यादा होता है और जबकि जल का कांच के साथ स्पर्श कोण न्यून कोण होता है। जो मैंने आपको बताया कि पारे और कांच के अंदर जो कोण होता है वो अधिक कोण होता है, कांच और जल के साथ कोण न्यून कोण होता है। तो सिंपल सा रीजन है कि कांच के केस में जब कांच का जल के साथ बात आती है तो उसमें आसंजक बल जो होते हैं, हम इसमें ही बोलेंगे आसंजक बल जो होते हैं वो ससंजक बल से ज्यादा होते हैं। ससंजक, ससंजक बल से ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, पावरफुल होते हैं, जबकि कांच और पारे के केस में यानी मरकरी के केस में ये जो आसंजक बल होते हैं वो ससंजक बल से वीक पड़ जाते हैं। आसंजक बल जो विपरीत प्रकार के पदार्थों के बीच में लगते हैं और ससंजक बल जो समान प्रकार के पदार्थों के बीच में लगते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे आसंजक बल हैं जिसे अपन एडिसिव फोर्स बोलते हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, जबकि इसमें जो ससंजक बल है जिसे अपन कोहेसिव फोर्स बोलते हैं वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। इसीलिए बिना किसी परेशानी के ये ज्यादा मतलब न्यून कोण बनाता है और यहाँ पे अधिक कोण बनता है। ठीक है, चलो, कांच के एक स्वच्छ समतल पृष्ठ पर जल फैलने का प्रयास करता है जबकि पारा उसी पृष्ठ पर बूंद बनाने का प्रयास करता है। दूसरे शब्दों में जल कांच को गीला करता है जबकि पारा ऐसा नहीं करता। सेम रीजन, आसंजक बल ससंजक बल से ज्यादा स्ट्रांग होता है। ठीक है, सेम रीजन आप यहाँ पे लिखोगे। किसी द्रव का पृष्ठ तनाव पृष्ठ के क्षेत्र पर निर्भर नहीं करता है, तो सही बात है, पृष्ठ तनाव पृष्ठ के क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है। तो ये जो हमारा पृष्ठ तनाव अपन ने पढ़ा था ना, सरफेस टेंशन, वो कितना आया था? फोर्स अपॉन लेंथ। तो उसको एरिया से मतलब ही नहीं है। क्यों? क्योंकि सरफेस टेंशन क्या होता है? सरफेस टेंशन वो बल होता है जिसके कारण कोई भी वस्तु या सॉरी कोई भी द्रव अपना क्षेत्रफल जो वातावरण के रूप में खुला हुआ है, मतलब वातावरण के साथ, एटमॉस्फेयर के साथ ओपन है, उसको कम से कम रखने का प्रयास करता है। और ये जो पृष्ठ तनाव होता है प्रति एकांक लंबाई पर लगने वाला बल होता है, ना कि प्रति एकांक क्षेत्रफल पर। तो इसलिए क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता, इसको क्षेत्रफल से लेना है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि ये प्रति एकांक लंबाई पर लगता है, एक तरीके का बल है जो प्रति एकांक लंबाई पर लगता है। जल में घुले अपमार्जक के स्पर्श कोण का मान कम होना चाहिए, क्योंकि स्पर्श हमारा जो अपमार्जक है वो पृष्ठ तनाव को कर रहा है कम, तो न्यून कोण होगा। मेरी बात सुन लो, इसने बोला स्पर्श कोण का मान कम होना चाहिए। स्पर्श कोण का मान कब कम होता है? स्पर्श कोण का मान तब कम हो, कम होता है जब आसंजक बल ससंजक बल से स्ट्रांग हो। तो आसंजक बल क्योंकि ससंजक बल से ज्यादा स्ट्रांग बनना चाहते हैं, इसलिए उसके कोण का मान न्यून कोण होना चाहिए, ताकि गंदगी उससे चिपक जाए, धूल धूल या जो भी अपने मैल वैल ली थी उन मैल मैल के कणों के बजाय इस हमारे डिटर्जेंट और मैल के बीच में जो बल लग रहा है वो ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। यदि किसी बाह्य बल का प्रभाव ना हो तो द्रव बूंद की सतह हमेशा गोलाकार होती है। क्यों? वही सरफेस टेंशन यार, मैंने बोला ना, पृष्ठ तनाव की वजह से कोई भी द्रव कोशिश करता है कि उसका वायुमंडल के अंदर जो भी खुला हुआ भाग है या वायुमंडल के संपर्क में जो भी भाग है वो कम से कम रहे, और गोले का क्षेत्रफल सारे शेप्स में सबसे कम होता है, इसलिए वो हमेशा गोला बनाता है। ठीक है, पृष्ठ तनाव की वजह से ऐसा होता है। एग्जाम में आ जाए इतना भी लिखोगे तो भी एग्जाम में मार्क्स आपको दे देगा। ठीक है, आई होप ये आपको कारण बताओ क्यों, मतलब कैसे हो रहा है, सब समझ आ गया होगा। अब कुछ सॉल्व करने वाले टाइप के क्वेश्चन कर लेते हैं यार, इतनी देर से हम यही कारण बताओ ये बताओ बताओ कर रहे थे। ठीक है, चलो तो बहुत बहुत सिंपल क्वेश्चन है। 10.5, ऊंची एड़ी के जूते पहने 50 केजी सन्नति की कोई बालिका, अरे हाई हील्स ही बोल देता है यार, ऊंची एड़ी, हाई हील्स का सैंडल पहन के जा रही है एक लड़की, 50 किलो सन्नति मतलब द्रव्यमान की लेडी है, ठीक है ना, अब वो यार बालिका बोले गर्ल है, ठीक है, अपने शरीर के 1 सेंटीमीटर व्यास की एक वृत्ताकार एड़ी पर संतुलित किए हुए है। हाई हील्स को बैलेंस करना वैसे ही भारी काम, और ऊपर से यार हाई हील्स तो मेरे से ना बन पाएगी। ठीक है, चलो थोड़ा सा ट्राई तो कर ही देता हूँ मैं आप लोगों के लिए।
है ना। तो ये यार तुम बोलोगे सर क्या हाई हील्स बनाई, मैं तो, हम तो नहीं पहनेंगे, है ना। ये थोड़ी ये ठीक है यार, तुम समझ जाओ, थोड़ा भावनाओं पे जाओ, बाकी तो क्या ही है, ऐसी कुछ होती है ना, ठीक है ना। तो ये थोड़ी आगे से ऐसी होती है, ठीक है, तो जो भी है यार, है ना, थोड़ा समझना तुम। तो ये ये वाली बात बोल रहा है, इसका जो क्षेत्रफल हमें बोल रहा है ना, इसमें इसने बोला इसका व्यास एक सेंटीमीटर, मतलब व्यास मतलब डायामीटर, तो वो एक सेंटीमीटर है, ठीक है बच्चों। एक सेंटीमीटर का मतलब हो गया एक गुणा दस की घात माइनस का दो मीटर। तो त्रिज्या कितनी हो गई बच्चों, एक बट्टा दो गुणा दस की घात माइनस का दो मीटर, ये त्रिज्या आ गई। उसका खुद का वेट कितना है, उसका खुद का द्रव्यमान कितना है, पहले द्रव्यमान देख लेते हैं। ये लड़की के बाल, ठीक है, ये भी चश्मे वाली लड़की है, लंबे बाल नहीं, बॉयकट बाल है इसके, ठीक है। तो ये हमारी गर्ल है ना, तो ये जो गर्ल है, अब इसका जो खुद का जो द्रव्यमान कहाँ गया रे, ये पचास किलो द्रव्यमान है इसका, ये फिफ्टी के जी, ठीक है। तो हमारा इसका जो वेट है वो कितना हो गया हमारे पास, पचास इंटू दस यानी पाँच सौ न्यूटन। हमसे क्या बोला है, आरोपित दाब। अच्छा दाब क्या होता है, बल बटा क्षेत्रफल। बल कितना लगाया इसने, 500 न्यूटन का। क्षेत्रफल क्योंकि वृत्ताकार है तो पाई आर स्क्वायर लगेगा, तो पाई आर का मान एक बट्टा दो गुणा दस की घात माइनस दो का वर्ग। तो बच्चों देखो, मैंने आपको बोला हुआ है पाई का मान नहीं रखना है, एक बट्टा पाई का मान होता है जीरो पॉइंट तीन दो। लर्न कर लो इसको, बड़ी हेल्प करेगा आपकी एग्जाम में। तो बस यही करना है, 500 एज इट इज, जीरो पॉइंट तीन दो एज इट इज, इसका वर्ग करा एक बट्टा चार गुणा दस की घात माइनस का चार, ये चार भाई साहब गए ऊपर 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 ले जाओ इसको, तो ये चार पन, ये चार गुणा पाँच सौ गुणा जीरो पॉइंट तीन दो, और ये भाई साहब ऊपर जाएंगे तो जाएंगे प्लस, यानी दस की घात पाँच पास्कल। अब बस सॉल्व करना है, पाँच चौक बीस, तो ये बीस आ गया, ठीक है ना। और ये एक दो जीरो तो था ही, और ये जीरो पॉइंट तीन दो गुणा दस की घात पाँच, ठीक है। ये हमारे पास हो गया चौसठ, और देखो एक दो तीन, और ये दस की घात हो गया हमारे पास तीन, और एक हो गया पाँच आठ। देखो ध्यान से सुनना, पाँच ये था, एक दो तीन ऊपर और ले लिया तो टोटल हो गया आठ। तो इतने पास्कल का उसके ऊपर दाब लग रहा है धरती माता पे, इतना दाब लगाया उस लड़की ने अपने हील से, ठीक है।
तो बच्चों आ, हो सकता है पीछे आप आंसर देखो तो थोड़ा सा मैच ना करें, रीजन मैं आपको बता देता हूं। हमने यहाँ पे जी का मान 9.8 की जगह 10 लिया है, ठीक है। एग्जाम में अगर मेंशन नहीं हो तो यू आर फ्री, आप कुछ भी ले सकते हो। तो मैंने अपनी इच्छा से 10 ले लिया क्योंकि मुझे पता है कैलकुलेशन ईजी हो जाती है, ठीक है। तो हो सकता है आंसर मैच थोड़ा बहुत ना करे, उसके पीछे घबराने की आपको जरूरत नहीं है। हमने जी का मान 10 लिया है, ऐसा इसलिए हो रहा है, ठीक है। होप ये सबको बात क्लियर हो गई होगी। चलो एक और आगे एग्जाम्पल देख लेते हैं मस्त सा। हाँ जी, क्या है हमारे पास कि 10.8 किसी द्रव चलित ऑटोमोबाइल लिफ्ट, द्रव चलित, अरे यार इसको देखते हैं तो तुम्हें याद आ जाना चाहिए डायग्राम, ठीक है ना। ये ऐसा कुछ है, ओहो क्या बात है, मस्त डायग्राम बनाया मैंने तो, है ना। तो हमें इसने बोला है कि लिफ्ट की संरचना अधिकतम 3000 किलो संहति के कारों को उठाने के लिए बनाई गई। मतलब आपने ऐसा बनाया इस लिफ्ट को कि जो लिफ्ट है वो 3000 किलो तक की कार को भी मतलब उठा सके। यानी यहाँ पे जो द्रव्यमान हम उठाना चाहते हैं वो 3000 किलो का उठाना चाहते हैं। ये हमारा ऑब्जेक्टिव है, गोल है, मतलब बनाया हमने लिफ्ट को ऐसा है। उसने अपन से बोला है कि है ना, बोझ को उठाने वाले पिस्टन का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल इतना, मतलब जो बोझ को उठा रहा है इसका अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल हमें दे रखा है, यहाँ पे मीटर स्क्वायर आएगा बच्चों। तो ये वाला क्षेत्रफल हमें दे रखा है 425 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो छोटे वाले पिस्टन का अधिकतम कितना बार दाब सहन करेगा? मैंने आपको बोला था जितना प्रेशर यहां से उतना ही प्रेशर यहां से, तो जितना दाब यहां से उतना दाब यहां से, तो यहां का दाब निकाल लो, उतना ही प्रेशर इसके लिए आ जाएगा। तो बच्चों दाब निकालने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे बल बटा क्षेत्रफल। बल कितना है? 3000 किलो की तो गाड़ी, और जी का मान 10, क्योंकि हमें तो बल चाहिए और बल हमारे वेट के बराबर होगा, तो 3000 गुणा 10 यानी हमारे पास आ गया 30,000, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास ये। और नीचे देखो क्षेत्रफल कितना है बच्चों, क्षेत्रफल है 425 सेंटीमीटर स्क्वायर, और जो एक सेंटीमीटर में 10 की घात माइनस दो होता है, ये मैंने आपको शॉर्टकट जो बता रखे हैं याद रखना, बड़ी हेल्प करेंगे आपकी एग्जाम में। एक सेंटीमीटर में 10 की घात माइनस का 2 मीटर होता है, तो स्क्वायर में 10 की घात माइनस का 4, है ना। एक्सपोनेंट से चलोगे आसान होगी कैलकुलेशन, बस आने चाहिए अपने को। तो ये 425 गुणा 10 की घात माइनस का 4 मीटर स्क्वायर, सेंटीमीटर का क्या हो गया मीटर।
ठीक है भाई, ये वैल्यू डाल दें यहाँ पे, क्या आ रहा भाई, 425 गुणा दस की घात माइनस का चार। अब का क्या करना है, अब हमें सॉल्व करना है। पाँच का टेबल आता है तो पाँच के टेबल से करो, नहीं तो फिर पच्चीस के टेबल से करो। कुछ यहाँ पे महान बच्चे होंगे जिसे नहीं आता होगा, कोई बात नहीं, पाँच से कर लेते हैं। ये पाँच दूनी दस, पाँच अट्ठे चालीस, बचा कितना दो, दो का हो गया पच्चीस, पचम पच्चीस, ठीक है। फिर वापस ये पाँच से जा रहा है, पाँच छंग तीस, जीरो जीरो, पाँच एकम पाँच, बचा कितना तीन, तीन का हो गया पैंतीस, तो पाँच सत्ते हो गए ये पैंतीस, ठीक है। ये हो गया छह दूनी बारह सौ गुणा सत्रह गुणा दस की घात माइनस का चार, अच्छा ऊपर गया तो ये हो गया दस की घात प्लस का चार, और ये हो गया हमारे पास सत्रह। लगभग में काटना और कुछ नहीं, सत्रह सत्ते होता है शायद एक सौ उन्नीस, सत्रह सत्ते हो गया एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस का बच्चों यहाँ पे बचा दस, है ना। अब दस से तो सत्रह जाता नहीं, तो यहाँ पे लाऊँगा मैं जीरो पॉइंट, फिर उसका हो गया सौ, सत्रह पंजे हो गया पिचासी, है ना। तो लगभग इतना दाब जो है हमारे पास आ रहा है। तो I hope ये भी सबको क्लियर हो गया होगा। कुछ भी नहीं था हमारे पास, क्षेत्रफल और क्या बोलते हैं आ, हमारे पास द्रव्यमान दे रखा था, द्रव्यमान से अपन ने वेट यानी उसका भार निकाला, उसको ऊपर डाला, नीचे द्रव्यमान डाला, उत्तर आ गया, ठीक है। I hope ये बात सबको क्लियर हो गई होगी। तो देखते हैं और कोई न्यूमेरिकल डाला है क्या हमने, नहीं। तो आज की क्लास के लिए बच्चों इतना ही, और इसी के साथ ही ये चैप्टर आप लोगों का हो चुका है। आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ है, फ्रॉम सैटरडे यानी शनिवार से हम आपकी लाइव क्लासेस लेने वाले हैं। तो ये जो हमारा रिकॉर्डेड लेसन का जो सेशन था वो आज यहीं तक के लिए था। इस चैप्टर के बाद जितने भी लेसन होंगे वो सब ऑनलाइन ही होंगे, लाइव ऑनलाइन तो होता ही है, मतलब लाइव ही होंगे, ठीक है। और जो सैटरडे होगा उस पर अपन चैप्टर नंबर टू के बेस्ट ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के बीच में हम कुछ इंपॉर्टेंट जितने भी बन सकते हैं वो सारे न्यूमेरिकल्स एमसीक्यूज की फॉर्म में आप लोगों को करवाएँगे। मेंटी सेशन तरीके का एक होगा, सारे चैप्टर के एमसीक्यूज करेंगे एक एक करके, फिर एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे ऑनलाइन मोड पे, मतलब फेस टू फेस आप लोगों के कमेंट के साथ, ठीक है। जो भी परेशानी आए आप उसी टाइम पूछ सकते हो। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लाइव क्लास में। अभी के लिए thank you, good night, bye bye, thank you for watching this video.